नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ग्यानलों में आज हम बात करेंगे सेल स्टक्चर और सेल फंक्शन जो होता है इस टोपिक के बारे में पहले हम डिसकस कर चुके हैं सेल क्या होती है एक बेसिक जो यूनिट होती है living organism यानि की जो जीवित चीजें होती है living organisms उनके अंदर क्या होते हैं different type of organs होते हैं तो काफी सारे organ होते हैं जैसे हम human body की बात करें तो हमारे पास जो हमारी body के अंदर हैं काफी तरह के अंग हैं हमारे पास जैसे हमारे पास दिल है, जैसे हमारे पास किडनी है, जैसे हमारे पास जो डाइजेशन सिस्टम है, पाचन तंतर है, काफी तरह के हमारे पास ओर्गन होते हैं तो ये जो ओर्गन होते हैं, वो हमारे बनते किस्से हैं, वो सारे हमारे सेल से बनते हैं हर एक और्गन का अलग काम होता है तो उसके according जो cell होती है वो specific function होते हैं उनके भी तो similar cell मिलकर एक पूरा group बनाके एक पूरा जो है similar function करती है तो जो cell है वो क्या है कि basic structure है तो living organism के अंदर बात करें तो organ होते हैं, organ हमारे किसे बनते हैं आगे वो cell से बनते हैं तो cell से वो बनते हैं अगर हम plants की बात करें यानि कि पेड़ पोधों की बात करें तो उनके अंदर भी क्या है? organ की तरह जैसे हमारे अंदर organs होते हैं अलग-अलग तरह क्यांग होते हैं इसी तरह plants के अंदर भी क्या होते हैं? plants के अंदर हमारे होते हैं roots होते हैं यानि कि जड़े होते हैं और जो leaves होते हैं यानि कि जो पत्ते होते हैं दोनों का अलग-अलग काम होता है जैसे roots का काम क्या होता है water को absorb करना जो हमारी मिट्टी है उससे और उसको हर एक जंगा जो पेड़ के हर एक जो branches के अंदर पहुंच की बात कर लीजिए उनके अंदर क्या होता है बेसिक structure cell होता है लेकिन अगर हम बात करें टीशू की एक टर्म आती है हमारे पास tissue tissue हम किसको बोलते हैं अगर क्या हो group of similar cell हमारे पास group हो और वो similar इदर जो cell का बना हो, यानि कि एक जैसी cells का बना हो, तो उसको हम बोल देते हैं, एक एक अठे group को, जो similar cell का बना है, tissue बोल देते हैं, यानि कि cell तो basic unit हो गई, सबसे चोटी unit हो गई, अगर हम group के अंदर जो similar cell हैं, उनकी बात करें, तो हम उसको बोल देते हैं, tissue, तो इस तरह स जो cell structure है वो बना होता है और जो को function होता है वो अलग-अलग function के according, अलग-अलग shape और size के अंदर जो हमारी cells है वो पाई जाती हैं, तो ये था हमारा topic cell structure and function living organism के लिए plants के लिए, जो हम ये basic term है, याने कि जो tissue है cell है, organ है, ये जो है इन सारे चीज़ों को हम समझ सकते हैं तो ये था हमारा cell structure and function तो thank you वीडियो देखने के लिए वो और जादा updated वीडियो के लिए आप हमारे चैनल ग्यानलों पे हमें subscribe कर सकते हैं Thank you